नमस्कार दोस्तों, ये है Honda CB Shine 125 BS6 का disc variant rebel red metallic colour के साथ। honda shine में दो वेरिएंट और चार कलर का ऑप्शन मिलता है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि honda shine 125 में क्या क्या फीचर्स मिलते हैं, माइलेज कितना देती है और इसकी नई ऑन रोड कीमत कितनी है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो यहाँ पर आपको एक ब्लैक कलर का विंड शील्ड ग्लास मिल जाता है, जिसके ऊपर आपको honda का स्टिकर और यहाँ पर आपको क्रोम की फिनिश देखने को मिल जाती है और यहाँ पर आपको थोड़े से ग्राफिक्स की स्ट्रिप मिल जाती हैं रेड कलर के साथ। और जैसा कि मैं इसकी हेडलाइट को ऑन कर देता हूँ तो इसमें आपको जो है नॉन फ्लेक्सिबल इंडिकेटर मिल जाते हैं जो कि हेलोजन में दिए गए हैं। इसकी हेडलाइट की बात करें तो यहाँ पर आपको मल्टी रिफ्लेक्टर हेलोजन हेडलैम्प मिलती है 35 वाट के बल्ब के साथ। और यहाँ से आप इसके फ्रंट वाले मडगार्ड को देख सकते हो और इसकी जो टायर की जो ग्रिप है वो भी काफ़ी अच्छी दी गई है। इसके सस्पेंशन के दोनों साइड में आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। इसकी दोनों ब्रेक एक साथ काम करती हैं और 240 mm की डायमीटर की disc brake दी गई है और इसके फ्रंट में आपको अस्सी सौ अठारह का टायर साइज दिया गया है और इसमें 18 इंच के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील और यहाँ पर आपको फ्रंट में मिल जाते हैं टेलीस्कोपिक सस्पेंशन। तो अब बात करें इसके मीटर कंसोल की तो इसमें आपको फुली एनालॉग टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिलता है। इसका जो स्पीडोमीटर और जो फ्यूल मीटर है वो एनालॉग में दिया गया है। यहाँ से आप स्पीड देख सकते हैं, turn signal indication light, main headlight indication, यहाँ पर आपको फ्यूल का मीटर, गियर की neutral light, engine malfunction indication light देखने को मिलती है और यहाँ पर आपको honda की बैजिंग मिलती है। और इसके जो साइड मिरर हैं वही आपको पुराने वाले मिलते हैं जो आपको एस पी वन ट्वेंटी फाइव में और लीबो में मिलते हैं। यहाँ पर आपको पासिंग स्विच, इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच मिलता है। यहाँ पर आपको इंजन किल का स्विच मिल जाता है, इसी में आपको सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है। अगर इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखें तो इसकी जो थीम है वो ब्लैक कलर की नीचे की साइड में आपको मिल जाती है और इस बाइक में आपको थोड़ा सा क्रोम का वर्क देखने को मिलता है। जैसे कि इसके फ्यूल टैंक के ऊपर आपको honda का थ्री में लोगो क्रोम फिनिश के साथ दिया गया है और यहाँ पर आपको बड़े से ग्राफिक्स मिल जाते हैं और नीचे की साइड में भी आपको जो है क्रोम का एलिमेंट देखने को मिलता है। और इसके पैनल के ऊपर आपको 125 का sticker, H E T B S six का और ई एस पी का लोगो देखने को मिल जाता है। अब इसकी सीटिंग की बात करें तो इसकी जो सीट क्वालिटी है वो यहाँ पर आपको काफ़ी बेटर और काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी की मिल जाती है। और इसके सीट काउल के ऊपर भी आपको शाइन का लोगो मिल जाता है ग्राफिक्स के साथ में। और उसके रियर में आपको अस्सी सौ अठारह का ट्यूबलेस टायर मिल जाता है, 18 इंच के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील और 130 एम एम की ड्रम ब्रेक और हाइड्रोलिक टाइप के यहाँ पर आपको रियर में सस्पेंशन मिल जाते हैं, जिसको आप आसानी से एडजस्ट भी कर सकते हैं। इसको पीछे की साइड से देखें तो यहाँ पर आपको एक बॉडी कलर के साथ ग्रैब हैंडल मिलता है और इसकी टेल लैंप के ऊपर आपको honda का स्टिकर और यहाँ पर आपको टेल लैंप मिलती है हेलोजन बल्ब के साथ। इसकी जो इंडिकेटर है वो आपको शार्प टाइप के मिलते हैं जो कि बल्ब में दिए गए हैं, जो कि नॉन फ्लेक्सिबल यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। अगर हम इसको दूसरी साइड से देखें तो यहाँ भी आपको सेम स्टिकर और ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं। और इसकी सीट काल के नीचे की साइड में आपको और सीट का लॉकर और यहाँ पर आपको कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का साइड गार्ड दिया है जो आपको एस बी वन ट्वेंटी फाइव में ही मिलता है। और यहाँ पर आपको इसका जो चेनसेट कवर है वो आपको प्लास्टिक का मिलता है और एडजस्टेबल यहाँ पर आपको फुटरेस्ट मिल जाता है पिलियन के लिए। और यहाँ भी आपको जो है क्रोम का पार्ट और 125 का लोगो और यहाँ पर आपको जो है फाइव गियर का मैनुअल सेटअप मिल जाता है। इस बाइक में आपको पांच गियर मिलते हैं जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको साइड स्टैंड और मैन स्टैंड दिए हैं और इसमें आपको एक सौ बासठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। और इसके इंजन के ऊपर आपको honda की वेजिंग मिल जाती है और इस बाइक में आपको जो है एक सिंगल हॉर्न देखने को मिलता है। तो अब बात करूं मैं इसके इंजन और पावर की, तो इसमें दिया है 124 सीसी का air cooled four stroke two valve B S six engine जो देता है 10.74 पीएस की पावर 7500 आरपीएम पर और 11 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है 6000 आरपीएम पर। इसमें दिया है 5 स्पीड गियर बॉक्स। इसके एडिशनल फीचर्स हैं Honda eco technology, enhance smart power system. इसका कर्ब वेट है 115 केजी। इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 10.5 लीटर की। और यहाँ से आप इसके इंजन के दूसरी साइड को देख सकते हो, यहाँ पर आपको honda की बैजिंग मिलती है और यहाँ पर आपको इंजन ऑयल का फिल्टर और यहाँ पर आपको इंजन ऑयल का कैप और यहाँ पर आपको स्पार्क प्लग देखने को मिलता है। और यहाँ पर आपको एक कैटेलिटिक कन्वर्टर मिलता है जिसके ऊपर आपको मेटल की प्लेट नहीं मिलती है। और यहाँ पर आपको ब्रेक पैड और क्लच का लीवर मिलता है। और यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट की डिजाइन को देख सकते हो, इसके ऊपर आपको एक मेटल की लंबी सी क्रोम की प्लेट मिलती है और इसमें आपको ई एस पी टेक्नोलॉजी मिल जाती है honda की तरफ से, जैसा कि दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं। इसके जो एग्जॉस्ट की जो डिजाइन है वो भी काफ़ी अच्छी दी गई है और काफ़ी लंबा यहाँ पर आपको एग्जॉस्ट मिल जाता है। तो दोस्तों मैं आपको इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट के साउंड को सुना देता हूँ। तो सबसे पहले हम बाइक को स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ से बाइक स्टार्ट हो चुकी है। तो यहाँ से आप इसके इंजन के साउंड को नोट कर सकते हैं। तो अब बात करें इसके माइलेज की, तो जैसा कि दोस्तों इसमें आपको 125 सीसी का इंजन मिलता है। अगर आप इसको लोकल में चलाते हैं तो ये बाइक आपको 50 से 55 किलोमीटर पर लीटर का आसानी से माइलेज दे देती है। अगर आप इसको 50 से 60 की स्पीड में चलाएंगे हाईवे पर तो इस बाइक से आपको पैंसठ के एम पी एल का आसानी से माइलेज मिल जाएगा। अब बात करते हैं इसके प्राइस की, तो Honda CB Shine 125 के ड्रम वेरिएंट की ऑन रोड कीमत है अट्ठासी हज़ार चार सौ नौ रुपये और honda CB Shine के डिस्क वेरिएंट की ऑन रोड कीमत है तिरानवे हज़ार छः सौ इक्यानवे रुपये। ये On Road Price मैंने आपको बताया है DUGAR HONDA Jessore Rd Bangur Kolkata showroom का। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप कोलकाता से हैं तो ही आप नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल करें। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का On Road Price रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही साथ प्रेस कर देना बेल आइकन को। Thank you दोस्तों।